हेलो फ्रेंड्स, आज मैं एक हेल्थ सेशन यहाँ पे वीडियो बना रही हूँ हेल्थ सेशन पर, और ये प्लीज़ पूरी देखना और अंत तक देखना। मुझे पूरा विश्वास है ये आपके बहुत काम आने वाली है। तो यहाँ पे एक पिक्चर है हेल्दी लिविंग की और इसमें कुछ पॉइंट्स हैं। अगर ये पॉइंट्स आपकी लाइफस्टाइल में हैं तो आप हेल्दी हो, अदरवाइज़ आप हेल्दी लिविंग नहीं जी रहे। तो ये जो वीडियो है इसमें कोई भी क्वेरी है तो प्लीज़ मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में मेरा INSTAGRAM और Facebook अकाउंट है, वहाँ पे आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, मैं आपका सवाल का जवाब दे दूँगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Welcome to renatus wellness. ये एक न्यूट्रास्यूटिकल कंपनी है जिसने छः साल की रिसर्च के बाद वैज्ञानिकों ने Renatus Nova नाम का फूड supplement तैयार किया है। ये कोई दवाई नहीं है, ये फूड supplement है और इसमें आयुर्वेदा को बहुत प्रमोट किया गया है। आयुर्वेदा क्यों क्यों प्रमोट किया गया है? क्योंकि ये सेल पर काम करता है, ये बीमारी की जड़ तक पहुंचकर उसे वहाँ पे ख़त्म कर देता है, जड़ से ही ख़त्म कर देता है। तो दमन नहीं, जड़ से ख़त्म कर देता है, तो इसलिए इसमें आयुर्वेदा को प्रमोट किया गया है। तो चलिए अब आगे बात कर लेते हैं हेल्थ रेशियो की। हेल्थ रेशियो में पाँच प्रतिशत स्वस्थ हैं, दस प्रतिशत बीमार हैं और पिचासी प्रतिशत ना ठीक है ना बीमार है। ये हमारी हेल्थ रेशियो है। तो हमें यहाँ पे जीने के लिए क्या-क्या चाहिए? हमें हवा चाहिए, पानी चाहिए और खाना चाहिए। तीनों ही पॉल्यूटेड हैं, तीनों ही पॉल्यूटेड हैं। तो यहाँ कुछ न्यूज़पेपर की कटिंग्स हैं। भारतीय भोजन में तीस साल पूर्व जैसी ताकत नहीं, मोबाइल के रेडिएशन से गर्भपात व बांझपन का भी खतरा। क्या करे, गेहूं की रोटी भी हुई जहरीली। और 2025 तक भारत डायबिटीज़ की राजधानी बन जाएगा। अब बात ये है कि इन सब चीज़ों को हम नहीं बदल सकते, लेकिन एक Renatus Nova को अपनी लाइफ में लाने से हम बहुत कुछ बदल सकते हैं। हम एक हेल्दी लिविंग जी सकते हैं। तो खाने के साथ हमें एक capsule अगर हम इसका लेते हैं तो हमारी बहुत सारी प्रॉब्लम ठीक हो सकती हैं। तो ये आयुर्वेदा जो मैंने आपको बताया था उससे बनी है पूरी तरह से। बारह इंग्रेडिएंट हैं इसमें जो पूरी तरह से प्राकृतिक हैं। Fruit, root, berry, cherry, flowers and leaf, ये बारह इंग्रेडिएंट से बनकर Renatus Nova बनी है, जो कि एक फूड supplement है। हमें स्वस्थ होना है, हमें ना ठीक ना बीमार नहीं रहना, हमें स्वस्थ होना है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं मैंगोस्टीन की, जो इसका मेन इंग्रेडिएंट है। ये हमारे शरीर में क्या-क्या कार्य करता है? शरीर को जवा रखने में मदद करता है, किसी भी प्रकार की एलर्जी को रोकने में सक्षम है, गठिया और जोड़ों के दर्द को ठीक करने में मदद करता है, रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाकर शरीर को बीमारियों से बचाता है, उदासी को दूर करने में मदद करता है और एक स्वस्थ और खुशहाल ज़िंदगी प्रदान करता है।
फंगल इन्फेक्शन से होने वाली बीमारियों से चमड़ी को बचाता है, नसों की कमजोरियों को दूर करता है, मानसिक तौर पर मजबूत करता है, यह कैंसर को रोकता है। और ये कहा जाता है प्रकृति में 200 तरह के ज़ैनोथिन्स होते हैं, तो अकेले मैंगोस्टीन में 43 हैं। ये इतना उपयोगी है। दूसरा इंग्रेडिएंट है सफ़ेद मूसली। यह मधुमेह के कारण सामान्य जो दुर्बलता हो जाती है उसको ठीक करता है। गठिया और जोड़ों के दर्द में एक उपाय के रूप में पुरुषों और महिलाओं की यौन समस्याओं में बहुत मददगार है। शारीरिक कमजोरी और कई अन्य बीमारियों के लिए टॉनिक है। मधुमेह, गठिया और शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का उपाय है। प्रसवोत्तर समस्याओं के लिए उपचारात्मक गठिया और जोड़ों के दर्द के लिए उपयोगी है। दूध पिलाने वाली माताओं में भी इसका प्रयोग अतिसार, पेचिश, सुजाक, प्रदर आदि में किया जाता है। अब बात करते हैं साइबेरियन जिनसिंग की। शरीर की सूजन को ख़त्म करता है, दिल को तंदुरुस्त रखने में लाभदायक है, कमजोरी को दूर करके शरीर को तंदुरुस्ती प्रदान करता है, अनिद्रा रोग से शरीर को मुक्ति दिलाता है, डीएनए को संतुलित रखता है। ये ब्रेक द चेन का काम करता है। पीढ़ी दर पीढ़ी जो समस्या आ रही है उसको वहीं ख़त्म कर देता है ये लेने से। पाचन शक्ति को बढ़ाकर हाजमे को दुरुस्त रखता है। मधुमेह की बीमारी को नियंत्रण रखने में बहुत उपयोगी है। यौन रोग और बांझपन की समस्या से निजात दिलाता है। चलिए बात कर लेते हैं एल्डरबेरी की। पुराने से पुराने जुकाम और फ्लू से शरीर को बचाता है। साइनस इन्फेक्शन को दूर करता है। ब्लड शुगर को नियंत्रण रखने में लाभदायक है। कब्ज की समस्याओं से निजात दिलाता है। हर प्रकार की एलर्जी को ख़त्म करता है। तीन हज़ार तरह की एलर्जीज होती हैं, उसमें हर प्रकार की एलर्जी को खाली एल्डरबेरी ख़त्म कर देता है। कैंसर की बीमारी की रोकथाम करता है। अब बात कर लेते हैं बिलबेरी एक्सट्रैक्ट की। पोषक तत्वों से भरपूर बिलबेरी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं, जो लाभकारी पौधे पौधों के यौगिक होते हैं जो रक्षा करने में मदद करते हैं। विशेष रूप से रात की दृष्टि के लिए सबसे लोकप्रिय है। मधुमेह वाले लोगों में रक्त शर्करा के स्तर को कम करने के लिए किया जाता है बिलबेरी एक्सट्रैक्ट। ये बहुत ही उपयोगी है। अब बात करते हैं जिनको बिलोबा की। चिंता और अवसाद, डिप्रेशन को ख़त्म करता है। मस्तिष्क में पर्याप्त रक्त प्रवाह, रक्तचाप की समस्या, ऊंचाई की बीमारी, नपुंसकता, अस्थमा, न्यूरोपैथी, कैंसर, पूर्व मासिक धर्म और syndrome, attention deficit hyper activity disorder, इन सब में लाभदायक है जिनको बिलोबा।
चलिए अब अश्वगंधा एक्सट्रैक्ट की बात कर लेते हैं। ये क्या करता है? बूस्ट ब्रेन फंक्शन, मस्तिष्क समारोह को बढ़ावा देना, निम्न रक्त शर्करा और कॉर्टिसोल का स्तर, चिंता अवसाद के लक्षणों को कम करती है और तनाव के प्रति प्रतिक्रिया, response to stress as well as when your blood sugar level get too low, help reduce stress. साथ ही जब आपका रक्त शर्करा का स्तर बहुत कम हो जाता है, ये भी बहुत उपयोगी है। और अश्वगंधा के बारे में तो हमने पहले भी बहुत कुछ सुना है। तो चलिए बात कर लेते हैं सिग्रूम एक्सट्रैक्ट मोरिंगा। हमने काफ़ी बार इसका नाम सुना है पहले भी। ये क्या कार्य करता है? मधुमेह को नियंत्रित करने में मदद करता है, रक्तचाप और कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रित करता है। यह हमारे शरीर को युवा और स्वस्थ रखने में मदद करता है, यौन ऊर्जा को बढ़ाने में मदद कर सकता है, विषाक्त पदार्थों को हटा दे और कोशिकाओं को पोषण दे सकता है। यह शरीर के पीएच स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। इतना उपयोगी है। और जितने भी मैं आपको इंग्रेडिएंट बता रही हूँ, ये एक एक इंग्रेडिएंट इतना महत्वपूर्ण है शरीर के लिए। लेकिन आप ये देखिए, बारह इंग्रेडिएंट एक ही बॉटल में है सारे के सारे। चलिए बात कर लेते हैं शतावरी एक्सट्रैक्ट। ये महिलाओं के लिए बहुत उपयोगी है, बहुत ही ज़्यादा। महिला प्रजनन स्वास्थ्य में सुधार, रजोनिवृत्ति के लक्षणों को कम करता है, एंटीऑक्सीडेंट इफेक्ट है इसमें, खांसी से राहत दिलाता है, ब्लड शुगर कम करना, दस्त का इलाज, गैस्ट्रिक अल्सर में सुधार, ये सब शतावरी एक्सट्रैक्ट करता है। चलिए बात कर लेते हैं पुनर्नवा एक्सट्रैक्ट की। ये क्या कार्य करता है? लीवर डिसऑर्डर्स में, जिगर के विकार में उपयोगी है। मूत्र पंथ के संक्रमण, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में बहुत उपयोगी है। मोटापा, रूमेटॉइड मोटापा कम करने में बहुत उपयोगी है। और गठिया, आर ए जिसे बोलते हैं, तो इसमें बहुत ही उपयोगी है खाली पुनर्नवा। चलिए बात कर लेते हैं गोकसुरा एक्सट्रैक्ट की। यह क्या कार्य करता है? यौन स्वास्थ्य को बढ़ाता है, बांझपन का इलाज करता है, पाचन स्वास्थ्य को बढ़ाता है, एनीमिया का इलाज करता है, रक्तचाप को प्रबंधित करने में मदद करे। तो ये गोकसुरा एक्सट्रैक्ट के कार्य हैं शरीर में। तो चलिए बात कर लेते हैं मंजिष्ठा की। It's a natural blood purifier and herbal skin tonic. यह प्राकृतिक रक्त शोधक है और हर्बल स्किन टॉनिक है। यह रक्त से हानिकारक विषाक्त पदार्थों को और अतिरिक्त गर्मी को निकालता है और उसे शुद्ध करता है। रक्त और त्वचा की सफाई का समर्थन करता है।
यह सभी प्रकार के मूत्र संक्रमण की समस्याओं को ठीक करने में मदद करता है। मुहासे जैसे सभी प्रकार के त्वचा विकार को प्रबंधित करे। दस्त, घाव भरने, हृदय रोग और मिर्गी को ठीक करने में मदद करता करता है। खाली मंजिष्ठा स्किन टॉनिक है और ब्लड प्यूरिफायर है। तो इससे ही समझ जाओ कि भी हमारे स्किन के लिए और बॉडी के लिए कितना कितना उपयोगी है। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको 12 के 12 इंग्रेडिएंट बता दिए हैं कि किस तरह हमारे लिए उपयोगी है। तो ये एक ही बॉटल में 12 इंग्रेडिएंट है, तो 600 बीमारी पे ये कार्य करता है। अगर हमारी बॉडी डिटॉक्स होगी तो हम हेल्दी हो जाएंगे। ये वही कार्य करता है, बॉडी में से गंदगी को निकालता है, सेल में से गंदगी को निकालता है और हमारी लाइफ को हेल्दी लाइफ कर देता है। तो इसे अपने लाइफ में लेकर आइए। अपने देखिए, हम समाज की गतिविधियों को तो नहीं बदल सकते, लेकिन हाँ, हम अपने अंदर कुछ चेंजेस कर सकते हैं। तो इसे आप इस्तेमाल कीजिए। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में मेरा Instagram और फेसबुक का अकाउंट है, वहाँ पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो मैं आपको ये बताऊंगी प्रोसीजर कैसे आपको लेना है। बहुत ही उपयोगी है। होप आपको अच्छी लगी होगी मेरी ये सेशन।